सभी d.el.ed first year कर रहे सभी भावी अध्यापकों का हमारे इस चैनल पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। देखिए मित्रों, अभी अभी जस्ट आपके 10 पेपर हो चुके हैं। पहला से लगाकर, प्रथम प्रश्न पत्र से लगाकर 10 प्रश्न पत्र तक मैंने आपके लिए पूरे वीडियो बनाए हैं, पूरा आपका साथ दिया है। मैंने कहा था, आपसे वादा किया था कि मैं आपका अंत तक साथ दूंगा। तो आपके ग्यारहवां जो प्रश्न पत्र है, जिसको प्रश्न पत्र की संज्ञा दी गई है ग्यारहवां, वो है क्रियात्मक अभ्यास शिक्षण। इसके बारे में इस वीडियो में अपन पढ़ने जा रहे हैं, मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि अभी-अभी इसके बारे में आपके लिए एक नोटिफिकेशन आया है, या जिसको कह सकते हैं कि आदेश अभी-अभी प्राप्त हुआ है बीकानेर से। आपका जो एग्ज़ाम है वो 25 फरवरी से 6 मार्च 2021 तक ये क्रियात्मक अभ्यास शिक्षण होना है। इस आदेश को भी अपन पढ़ेंगे, इसके बारे में विस्तृत चर्चा करने जा रहे हैं। आप हमारे वीडियो को लास्ट तक देखिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। अभी अभी एक आदेश आया है जिसको अपन पढ़ने जा रहे हैं। अभी 23 फरवरी का आदेश है, आज का ही आदेश है। इस आदेश में समस्त डाइट प्रिंसिपल्स को लिखा गया है और समस्त निजी शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान के प्रिंसिपल्स को लिखा गया है और इसमें बताया गया है, कार्यालय पंजीयक शिक्षा विभागीय परीक्षाएं राजस्थान बीकानेर ने d.el.Ed प्रथम व द्वितीय वर्ष विद्यार्थियों के क्रियात्मक परीक्षा के आयोजन के संबंध में, यानी कि क्रियात्मक परीक्षण होना है, अभ्यास शिक्षण होना है, इसके बारे में आदेश आया है। इसको पढ़कर समझते हैं। उपर्युक्त विषयांतर्गत लेख है कि प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र द्विवर्षीय d.el.Ed प्रथम वर्ष द्वितीय वर्ष 2020 के लिए क्रियात्मक परीक्षा का आयोजन 25 फरवरी से 25 फरवरी 2021 से 6 मार्च 2021 तक किया जाएगा। इस संबंध में आपको निर्देशित किया जाता है कि आपके संस्थान में पंजीकृत d.el.Ed प्रथम तथा द्वितीय वर्ष के प्रोन्नत एवं पूर्ववर्ती छात्रा अध्यापकों को क्रियात्मक परीक्षण की तिथियों से अवगत कराएं। ये सूचना स्थानीय अखबारों में भी कल प्रकाशित हो जाएगी। पंजीयक महोदय ने लिखा है। तो अर्थात आपका ये क्रियात्मक परीक्षण 25 फरवरी से शुरू होने वाला है और ये 6 मार्च तक इन दो इन ये जो दो तिथियां दी गई इनके बीच में आपका कभी भी हो सकता है। आप कॉलेज के संपर्क में रहें।
तो आप समझ ही गए होंगे कि हमारा ये क्रियात्मक अभ्यास शिक्षण की तिथि घोषित हो चुकी है 25 फरवरी 2021 से 6 मार्च 2021 के बीच में कभी भी आपका क्रियात्मक अभ्यास शिक्षण होगा। तो इसमें ध्यान रखना, इसमें पास होना अनिवार्य है। जो बालक या जो छात्राध्यापक छात्राध्यापिका इसमें भाग नहीं लेती है तो उसका, उसको उत्तीर्ण नहीं माना जाता है। ये भी एक ऐसा शिक्षण है जिसका अलग से पूर्णांक होता है और उसमें उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। अब अपन समझते हैं कि ये क्रियात्मक अभ्यास शिक्षण क्या है। देखिए, नाम से स्पष्ट है, क्रियात्मक। हमने जो वर्ष पर क्रिया की, जो भी कॉलेज में जैसे हमने इंटर्नशिप, इंटर्नशिप के लिए अपन गए, स्कूलों में गए, कितने भी दिन गए, उसमें एक अपने को एक डायरी दी गई, लेसन प्लान डायरी। उस डायरी में, उस डायरी के अंदर जो कुछ भी आपने भरा है, जिसमें आपकी कोई भी अवलोकन रिपोर्ट है या छात्र उपस्थित रजिस्टर के बारे में आपने वहाँ सीखा, कर्मचारी उपस्थिति रजिस्टर के बारे में आपने सीखा, केस बुक रोकड़ बही के बारे में आपने सीखा, एसआर रजिस्टर के बारे में आपने सीखा कैसा होता है, रिजल्ट बनाना आपने सीखा, आपने रिजल्ट बनाना सीखा। तो उस रिजल्ट, उस रिजल्ट के बारे में आपने जो रिजल्ट बनाना सीखा, उसमें किस प्रकार से परफॉर्मे होते हैं, कैसे क्या होते हैं, उसके बारे में है। और आप देख सकते हैं छात्र उपस्थित रजिस्टर, एमडीएम के बारे में रजिस्टर, इन सारे रजिस्टर्स के बारे में आपके उस डायरी में आपको मटेरियल मिल जाएगा। उस मटेरियल में से आपके, आपको क्वेश्चन पूछे जाने हैं, जिसको हम कहते हैं वाइवा। वाइवा प्रश्न होगा आपका, वाइवा होगा आपका, मौखिक एग्जाम होगा, और कॉलेज चाहे तो लिखित भी ले सकता है। अब ये कितने पूर्णांक का होगा और किस प्रकार से आपका एग्ज़ाम होना, तो सबसे पहले मैं आपका डर भगा दूं कि जनरली मैंने देखा है इसमें कोई फेल नहीं होता, क्योंकि ये कॉलेज पर डिपेंड है कि उसने किस प्रकार से क्रियात्मक शिक्षण करवाया है। तो हर बालक कुछ न कुछ करता है, डायरी मेंटेन करता है, इंटर्नशिप के लिए जाता है, अनुशासन में रहता है। तो इसका, इसको दो भाग में बांटा गया है। एक तो होता है इसका अंतरांकन, एक तो होता है इसका अंतरांकन, एक होता है इसका बाह्यांकन, है ना, बाह्यांकन। अंतरांकन का पूर्णांक होता है सौ का, अंतरांकन का पूर्णांक सौ का होता है और इसके लिए उत्तीर्णांक होते हैं चालीस, उत्तीर्णांक होते हैं चालीस, चालीस नंबर नंबर लाना अनिवार्य है। और ये कॉलेज के ऊपर डिपेंड है कि बालक ने या उस छात्रा अध्यापक छात्रा अध्यापिका ने पूरे वर्ष पर क्या किया है। बाह्यांकन में आपका एग्जामिनर आ सकता है या आपका वाइवा लिया जा सकता है, उसका पूर्णांक होगा पचास का और इसमें पास होने के लिए बीस अंक चाहिए, यानी कि टोटल ये क्रियात्मक अभ्यास शिक्षण 150 नंबर का होगा, जिसमें हमें पास होने के लिए 60 नंबर लाने अनिवार्य हैं। इसमें उत्तीर्ण होना ज़रूरी है, ये आप ध्यान रखें। तो आपको इसमें डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप सब पास होगे, ऐसी मेरी शुभकामनाएं हैं। निश्चित रूप से पास होगे। ये क्रियात्मक अभ्यास शिक्षण आपके लिए अच्छा हुआ जो बहुत जल्दी हुआ, ताकि आप रीट के एग्ज़ाम के लिए जैसे ही आप फाइनल ईयर के अंदर आ जाओगे तो आप पात्र घोषित हो जाओगे। बहुत से बच्चों के प्रश्न थे कि सर हम कैसे पात्र होंगे, तो रीट में, रीट के नोटिफिकेशन में, रीट के इस जो आप रूल्स देखोगे तो उसमें साफ लिखा हुआ है कि अंतिम, अंतिम जो परीक्षा है या अंतिम ईयर है, लास्ट ईयर जो है ना, उसमें अध्ययनरत यानी स्टडी करता हुआ अपीयरिंग स्टूडेंट इसके लिए पात्र है। तो आप सब चूंकि फर्स्ट ईयर का एग्जाम हो चुका है तो आप सेकंड ईयर में आ गए हैं, तो आप निश्चित रूप से यानी कि फाइनल ईयर में आप पढ़ रहे हैं और फाइनल ईयर के स्टूडेंट रीट एग्ज़ाम में बैठने के लिए क्वालिफाई करते हैं। अब उनका रीट एक एग्ज़ाम, एक सर्टिफिकेट प्रोग्राम है। अब अपन बात करते हैं कि भाई थर्ड ग्रेड पार्टिसिपेट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। थर्ड ग्रेड के लिए चूँकि अभी आपके उसमें कोर्ट द्वारा एक निर्णय भी आया है, अंतरिम निर्णय, हालांकि वो अभी अंतिम निर्णय नहीं है, अंतरिम निर्णय है कि बीएड वाले भी आपके लेवल वन में लेवल वन का एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो आप लेवल वन के लिए पात्र हैं। अब लेवल वन की बात करते हैं अपन, तो आप ध्यान रखें, हो सकता है विज्ञप्ति आने में थोड़ी देर लगे थर्ड ग्रेड की। रीट का एग्ज़ाम तो होना तय है, लगभग लगभग माना जा रहा है पच्चीस अप्रैल को ही होगा, लेकिन माना कि उसमें थोड़ी देरी हो जाए आपका, जैसे अप्रैल पच्चीस अप्रैल एग्ज़ाम हो जाता है रीट का। रिज़ल्ट आने में लगभग लगभग एक माह आप मान के चलो, यानी कि मई आ गई, 25 मई तक रिजल्ट, क्योंकि इसमें 16 लाख से ऊपर स्टूडेंट ने आवेदन किया है तो परिणाम आने में भी देरी लग सकती है। और चूंकि बोर्ड के पास और भी बहुत से काम होते हैं, इसलिए इसको मई आप मान के चलें। विज्ञप्ति आ सकती है जून में, मान लो अपन बहुत फास्ट चले, जून में विज्ञप्ति आ सकती है। जून के बाद एक महीना जुलाई तक फार्म भरने का वक्त दे सकती है और देंगे ज़रूर। अब जुलाई तक, उससे पहले आपके एग्ज़ाम हो जाने चाहिए। तो मुझे लगता है कि आप बहुत लकी हैं, खुशकिस्मत हैं कि शायद आप इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, भाग लेंगे और सफलता भी हासिल करेंगे। तो मैं आप सबके लिए यही कहूँगा कि आप मेहनत करें, रीट की अच्छी तैयारी करें। मैं आपको बता दूं कि मेरे इस चैनल पर प्लेलिस्ट में जाना, आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो उसमें आपके रीट लेवल वन ऐसा मैंने एक बना रखा आइकन, उसमें देखना पढ़ना आप। रीट लेवल वन के अलग वीडियोज हैं, सारे विषय के मैंने बनाए हैं और बना रहा हूँ, लास्ट तक बनाता रहूँगा। आप हमारे इस चैनल पर बने रहिए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। आप किताबें पढ़िए, लेकिन हमारे इस चैनल को 10 मिनट ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैंने हर एक टॉपिक पर ज़्यादा से ज़्यादा 10 या 15 मिनट का वीडियो बनाया है। आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट करने वाला मैं नहीं हूँ। मैं वैसे ही बहुत मेहनत करके शॉर्ट नोट्स आपके लिए तैयार करता हूँ और उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। मैंने मनोविज्ञान, आपके गणित, इंग्लिश, हिंदी, पर्यावरण अध्ययन, सभी के टॉपिक, और वो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक मैं आपके लिए ले रहा हूँ और इनके वीडियोस बना रहा हूँ, आप ज़रूर देखिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।